Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप सब? होप सो अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और आज मैं आपके साथ बहुत दिनों के बाद मिल रही हूँ आपसे। लगभग आठ नौ दिन हो गए हैं, एक हफ़्ते से ऊपर हो गया है। तो अब मैं घर वापस आई हूँ। मेरे घर का था गृह प्रवेश, जो मैंने नया अभी घर बनवाया है, उसकी कुछ कुछ क्लिप्स है, अभी उसकी एडिटिंग काफ़ी बाकी है और जब पूरा कंप्लीट एडिटिंग हो जाएगी तो मैं आपके साथ अपने गृह प्रवेश का वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी। तो कल रास्ते से आते समय मैंने कुछ सब्जियाँ ली थी, तो उन्हें वैसे ही रात में मैंने रख दिया था। आज मॉर्निंग में मैंने सोचा इसे अच्छे से साफ़ करके धुल कर स्टोर करती हूँ। तो मैंने यहाँ यहाँ पर सब्जियाँ अपने धुलने के लिए पानी में डिप कर दिया था और ये सब्ज़ी धुलने का जो लिक्विड होता है मैं उसी से ही अपनी सारी वेजिटेबल धुलती हूँ और अच्छे से सुखा के इन्हें स्टोर कर देती हूँ फ्रिज में। तब तक जब तक पानी में सब्जियाँ डिप हो रही थी तब तक मैंने यहाँ पे अनियन को अपना चॉप कर लिया है, क्योंकि मुझे आज पम्पकिन की सब्ज़ी, कद्दू की सब्ज़ी, अरहर की दाल, चावल, रोटी बनाना है। तो उसके लिए मैंने अनियन भी छील लिया और उसे चॉप कर लिया और इधर मैंने आलू भी अपने धुल रही हूँ, क्योंकि इसमें बहुत सारी मिट्टी लगी थी। तो इसे इस तरीके से धुल लो ना तो जगह जगह मिट्टी नहीं गिरती है, झड़ती नहीं है। तो इस तरीके से मैं रखती हूँ। और एक साइड पे मैंने आलू को सूखने के लिए रख दिया, पम्पकिन मैंने कट करके रख लिया, क्योंकि लंच में मुझे पम्पकिन बनाना है। और इधर तब तक मेरी सब्जियाँ अच्छे से 10 से 15 मिनट तक डिप हो गई थी अच्छे से। तो मैंने इन्हें साफ़ पानी से, एक दो पानी से, दो पानी से मैं इसे अच्छे से वॉश कर रही हूँ। और लगभग मैंने सारी सब्जियाँ वॉश कर ली थी, अदरक लो, गाजर लो, कद्दू लो, सभी कुछ मैंने वॉश कर लिया था। तो ये सारा प्रोसेस जब से कोविड हुआ है ना तब से मेरा यही प्रोसेस है सब्जी को स्टोर करने का। तो मैं इसी तरीके से सारी सब्जियाँ स्टोर करती हूँ। और यहाँ पर मैंने एक कॉटन की बेडशीट ली है, इसे मैं सब्जी सुखाने के लिए ही रखती हूँ। तो इस पे सारी सब्जियों को अच्छे से मैं फैला दूँगी और फ़ैन को ऑन कर दूँगी। जब तक मैं अपना नहाना और पूजा नाश्ता करूँगी ना तब तक ये सारी सब्जियाँ अच्छे से सूख जाएंगी। इवन मतलब सुबह मॉर्निंग में इतना काम हो जाता है, जैसे कि काफ़ी दिनों से घर बंद था तो डस्टिंग वगैरह काफ़ी हो गई थी, क्लीनिंग काफ़ी करनी पड़ी, तो काफ़ी टाइम हो गया था। धीरे धीरे मैंने सारा कुछ कर लिया जल्दी से। और यहाँ पे फ्रिज भी बहुत गंदा पड़ा हुआ था, तो फ्रिज को भी मुझे साफ़ करना है, अभी तक मैंने साफ़ नहीं किया है, क्योंकि मॉर्निंग में डस्टिंग और क्लीनिंग का ही काम इतना हो जाता है कि फिर टाइम नहीं मिला। और फ्रिज इतने दिनों से बंद था तो फ्रिज में भी काफ़ी गंदगी हो गई है। तो ये सब्जियाँ अभी सुखा लूँगी, फिर उसके बाद नहाने के बाद पूजा नाश्ता करने के बाद लंच बनाऊँगी, फिर उसके बाद देखती हूँ टाइम मिलेगा तो मैं फ्रिज साफ़ करूँगी, क्योंकि आज मुझे थोड़ा काम भी है और मार्केट भी जाना है। और बस अगर उसके बाद टाइम मिला तो मैं आपके साथ अपना फ्रिज का क्लीनिंग का रूटीन शेयर करूँगी। तो यहाँ पर सब्जियाँ मैंने सारी फैला दी थी, अच्छे से फ़ैन को ऑन कर दिया था ताकि मेरी सब्जियाँ टाइम से सूख जाएं अच्छे से। और इसके बाद मैं नहाने के लिए चली गई थी और नहाने के बाद मैंने पूजा किया और फिर उसके बाद ब्रेकफास्ट किया। और इस समय मैं ब्रेकफास्ट कर चुकी थी, किचन में आई थी क्योंकि मुझे आज मार्केट भी जाना है, तो लंच में फटाफट लंच की बनाने की तैयारी कर रही हूँ, क्योंकि तैयारी तो मैंने पहले ही कर चुकी थी। कद्दू मैंने काट के रख दिया था, दाल फ्राई का सारा कुछ मैंने रख दिया था। और मतलब खाना बनाने में मतलब अगर तैयारी आपकी हो ना तो खाना बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो सारा इवन सारा ही काम मैंने कर लिया था, बस खाना बनाना बनाना था। तो जैसे ही मैंने इसमें कढ़ाई को चढ़ाया ना, वैसे देखा ऑयल भी ख़त्म हो गया था। तो मैंने ऑयल जहाँ पे स्टोर करते हैं कंटेनर से मैंने वो ऑयल निकाला। और ये आप इसके जस्ट बगल में देख रहे हैं ना कढ़ाई, तो जल्दी में जब मैं गई थी ना तो इसमें मैं घी मलाई गरम करके गई थी, तो ये काफ़ी सूख गई थी और इसे साफ़ करना बड़ा मुश्किल हो रहा था। तो इस पर मैंने पानी गरम करा है और इसे चढ़ा दिया है, क्योंकि पानी गर्म करके उसमें थोड़ा सा सर्फ अगर आप डाल दें ना तो इजी से आसानी से साफ़ हो जाता है जली हुई कढ़ाइयाँ हो या कोई और भी बर्तन हो। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में ऑयल को गर्म होने के लिए छोड़ दिया है और इसके बाद मैं इसमें मेथी, सौंफ, अजवाइन वाला जो होता है ना मसाला, वो मैंने डाल दिया है और हल्दी नमक डाल के फटाफट कद्दू को छौंक लूँगी। तो इधर मेरा कद्दू भी मैंने छौंक दिया था और किचन में काफ़ी मतलब फैला हुआ था, तो एक साइड में मैं इसे कुछ ना कुछ इधर उधर सामान रख भी रही थी। और इधर पानी भी में उबाल भी आ गया था, तो मैंने थोड़ा सा सर्फ डाल दिया है ताकि इसकी जो चिकनाई वगैरह हो अच्छे से साफ़ हो जाए। ये छन्नी जो गंदी थी बहुत ज़्यादा, ये भी अच्छे से साफ़ हो जाए। तो खौलते हुए पानी में सर्फ डाल दिया है, जो इसकी चिकनाई हो, चिकनापन है जितना भी है वो सब अच्छे से साफ़ हो जाएगा। और इधर मैंने दाल भिगो कर रख दी थी सुबह ही, तो दाल अच्छे से भीग गई है। इसे वॉश करके मैंने कुकर में डाल दिया है क्योंकि पानी में उबाल आ चुका था। तो अब ये वाली कढ़ाई हटा के मैं दाल चढ़ा दूँगी। तो इस तरीके से करने से अगर तैयारी आपकी पहले से प्रॉपर होती है ना तो खाना बहुत जल्दी बन जाता है, टाइम नहीं लगता है।
तो मैंने सारा कुछ तैयारी कर ली थी नहाने से पहले और उसके बाद में फिर नहाने गई थी मैं। तो यहाँ पर जल, जल्दी से मैंने दाल चढ़ा दी और इसी गैस पे मैं कढ़ाई को हटाकर अपना दाल भी रख दूँगी। अभी देखिएगा इस तरीके से ना पानी काफ़ी खौल चुका है तो इसमें जो इतनी मोटी लेयर जमी हुई थी ना जल, जलने की, वो इस तरीके से कंछोल से मैंने चला चला के धीरे से आराम से बिल्कुल छुड़ा लिया है और काफ़ी अच्छा ये छूट गया है। थोड़ा इसे ठंडा होने देंगे क्योंकि फिर बहुत गर्म है ना तो हाथ में लगने लगेगा साफ़ करते समय। तब तक ही किचन में जो भी सामान उठाने और रखने का है ना, मैं वो रख रही हूँ। किचन को पूरा क्लीन कर रही हूँ क्योंकि काफ़ी दिनों से घर बंद था तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत गंदगी रह ही जाती है। तो मैं एक हाथ पे सब्ज़ी बन रही है, दूसरे पे पानी भी गर्म हो गया है और सिंक में जो बर्तन पड़े हैं, मैंने कप वगैरह सुबह के पड़े थे नाश्ते के बर्तन तो मैं वो धो रही थी और तब तक ये पानी थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाएगा, जिससे इसे साफ़ करना मेरे लिए इजी हो जाएगा, नहीं तो बहुत खौलता हुआ पानी है, हाथ में ये लगने लगेगा। इधर मैंने चावल भी धो के रख दिए हैं, क्योंकि भिगो के थोड़ा सा रख दो ना तो जल्दी बन जाता है। तो इधर सब्ज़ी जैसे बन जाएगी मेरी तो चावल भी मैं चढ़ा दूँगी, फिर मुझे मार्केट भी जाना है। और क्योंकि मार्केट जाओ ना तो मार्केट जाने के बाद में अगर लौट के आओ ना तो फिर कोई काम करने की इच्छा नहीं होती है। तो मैं अब कढ़ाई अपना साफ़ कर रही हूँ और इस तरीके से देखिए मैंने पूरी कढ़ाई को अच्छे से रगड़ के बिल्कुल चमका दिया और बहुत जली थी और ये इतनी आसानी से छूट गई है कि आप विश्वास नहीं मानेंगे। स्क्रबर से लेके बस मैंने थोड़ा सा स्क्रब कर दिया इसे और काफ़ी अच्छे से साफ़ हो गई है। अभी मैं निकलूँगी बस मार्केट।
जाना तो था मुझे मार्केट, लेकिन मुझे कराना था सोफ़े का फैब्रिक चेंज और आज ही भैया का कॉल आ गया तो बोले मैं आज ही आ रहा हूँ और तीन लोग आएँगे और आज का ही आज पूरा फैब्रिक चेंज हो जाएगा। तो मैंने सोचा मार्केट किसी और दिन जाएँगे, आज भैया आ रहे हैं तो फैब्रिक चेंज करवा लेते हैं। एक्चुअली यही सोफ़ा मेरे नए वाले घर पर जाएगा तो इसीलिए मैंने सोचा चलो इसका फैब्रिक चेंज करा लेते हैं तो कुछ नया लुक आ जाएगा। तो ये तीनों भैया आके फैब्रिक पूरा चेंज कर दिया और मेरा सोफ़ा बिल्कुल नया लगने लगा। अभी इसका काम चल ही रहा है और यही आज का रूटीन ब्लॉग रहा। मिलूंगी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए till then take care, bye bye, thanks for watching.